नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप उत्तर प्रदेश में UPTET 2021 जिसकी परीक्षा 23 जनवरी 2022 को संपन्न हुई थी, उस पेपर के हिंदी पार्ट का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। यदि UPTET 2021 के कंप्लीट पेपर के सॉल्यूशन के अलावा विगत वर्षों में पूछे गए UPTET के सभी वर्षों के कंप्लीट पेपर का सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। चलिए दोस्तों, इस महत्वपूर्ण वीडियो को प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है, निम्न में से किस शब्द की वर्तनी सही है? तो यहां पर देखिए अनुगृहीत होता है, ठीक है, अनुगृहीत, ऑप्शन एक इसका सही हो जाएगा। इसको जनरल बोलचाल भाषा में अनुग्रहित लोग बोलते हैं, जो कि गलत होता है, अनुगृहीत होता है, तो ऑप्शन एक इसका सही होगा। बात करेंगे अगले प्रश्न की। बत्तीसवां प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द है। देखिए पैतृक जो होता है वो शुद्ध शब्द होता है, क्योंकि पैतृक में री की मात्रा आती है, ठीक है, तो ये री की मात्रा नीचे आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यही वाला सही होगा। इसके अलावा यहाँ पर दूसरा ऑप्शन देखिए, पैतृक लिखा हुआ है, इसमें री की मात्रा नहीं है बल्कि छोटी ई की मात्रा है, इस वजह से ये आपका गलत हो जाएगा। इसी प्रकार से देखिए चौथा पैतरिक दिया गया है, ये भी गलत है, और तीसरा देखिए पैतृक दिया गया है, ये भी गलत है, तो इसमें ऑप्शन नंबर एक पैतृक सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, तालव्य श ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? तो एक मैं कहानी आपको सुनाता हूं। एक छोटा बच्चा था जिसकी माँ उसको कुछ खिला रही थी चम्मच से, ठीक है, तो चम्मच से खिलाते खिलाते अचानक से उसके तालू पर चम्मच से चोट लग गया, जिसके बाद से वो रोने लगा। रोया कैसे? ई ई ई करके, ठीक है। फिर उसके बाद से उसकी माँ ने पूछा क्या चोट लग गया है, तो वो बोलता है यश। क्या बोला उसने? बोला यश। तो देखिए सबसे पहले आ, वो उसकी माँ चम्मच से खिला रही थी। चम्मच से आपको याद रखना है च वर्ग का पूरा वर्ण। च वर्ग में कौन कौन से आते हैं? च, छ, ज, झ, य, ठीक है। और उसके बाद से उसको चोट कहाँ पे लगा था? तालू पे लगा था, ठीक है। और वो रो कैसे रहा था? ई ई करके, यानी कि छोटा ई और बड़ा ई। इसके अलावा जब उसकी माँ ने पूछा कि क्या तुमको चोट लगा है, तो वो बोलता है यस, यानी कि य वर्ण और तालव्य श वर्ण, ये जितने भी वर्ण हैं वो तालु से उच्चारित होंगे। दोस्तों सभी जितने भी उच्चारण स्थान होते हैं सबका ट्रिक होता है, जिसका डेडिकेटेड वीडियो मैंने एक बना रखा है, आप प्लेलिस्ट में जाएंगे उस सभी वीडियोस को देख लीजिएगा। आप चुटकियों में इस प्रकार के प्रश्नों को सॉल्व कर लेंगे। आपको कोई भी फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है, कोई भी रटने की जरूरत नहीं है, आप कहानी के माध्यम से इसको आसानी से सीख सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूं उस डेडिकेटेड वीडियो का, आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा। तो यहां पर क्या हो गया, तालव्य स किससे उच्चारित होगा? ये तालु से उच्चारित होगा। ऑप्शन नंबर चार इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, अत्यंत शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। तो अत्यंत जो है वो अति प्लस अंत से मिलकर के बना हुआ है, ठीक है, अति प्लस अंत। यहां पर देख लीजिए, यहाँ पर छोटी ई और यहाँ पर अ मिलकर के ये य में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए क्या हो जाएगा, अति इसमें उपसर्ग लगा हुआ है, ठीक है। उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन अति। अगला प्रश्न पूछा गया था, उपत्यका का अर्थ है, तो पर्वत के पास की भूमि को उपत्यका कहते हैं। ऑप्शन तीन इसका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों बात करेंगे प्रश्न संख्या छत्तीस की। इस देश में हिंदी भाषा का प्रयोग लिखने एवं बोलने में किया जाता है, तो मॉरिशस में हिंदी भाषा का प्रयोग लिखने और बोलने में किया जाता है। ऑप्शन तीन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, सूर सागर किस भाषा की रचना है, तो ये ब्रज भाषा की रचना है। ऑप्शन चार इसका सही हो जाएगा। बात करेंगे प्रश्न संख्या अड़तीस की, वीरों का कैसा हो वसंत कविता किसने लिखी है, तो ये सुभद्रा कुमारी चौहान जी के द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन एक इसका सही उत्तर है। उनतालीसवां प्रश्न पूछा गया था, क्षेत्रीय में कौन सा विशेषण है। देखिए यहाँ पर कोई भी संख्या बोधक शब्द नहीं है, तो संख्यावाचक नहीं हो सकता। तीसरा देखिए सार्वनामिक, जब भी किसी की तरफ इशारा किया जाता है, जैसे कि यह पुस्तक मेरी है, तो वहां पर सार्वनामिक होता है। यहाँ पर इस प्रकार का कोई भी शब्द नहीं है, इस वजह से ये भी नहीं होगा। चौथा देखिए परिमाण बोधक है, तो परिमाण बोधक में जब भी नाप तौल जैसी शब्द आते हैं, जैसे कि पाँच मील, दो किलो शक्कर, थोड़ा समय, तो ये सभी परिमाण बोधक होते हैं, तो ये भी इस प्रकार का कुछ नहीं है। क्षेत्रीय जो है एक ही ऑप्शन बचा, गुणवाचक विशेषण होगा, क्योंकि यह किसी चीज की विशेषता बताता है। जैसे कि ये बोला जाए कि यह भाषा क्षेत्रीय है, तो ये भाषा की गुण बता रहा है, विशेषता बता रहा है कि यह क्षेत्रीय भाषा है, ठीक है। तो ऑप्शन टू गुणवाचक इसका सही उत्तर है। बात करेंगे प्रश्न संख्या चालीस की, चौराहा शब्द में समास है, तो जब भी समस्त पद का जो पहला पद है, यहाँ पर देखिए चौ आया हुआ है, यानी कि चार को डिनोट कर रहा है, ठीक है। तो जब भी समस्त पद में पहला पद संख्या बोधक शब्द होता है तो वहां पर हमेशा द्विगु समास होता है। ऑप्शन नंबर चार द्विगु समास इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में मौखिक अभिव्यक्ति का रूप है। यहां पर देखिए पहला ऑप्शन दिया गया सुलेख। सुलेख का मतलब होता है सुंदर लिखना, तो ये तो होगा नहीं क्योंकि मौखिक की बात की जा रही है, लिखने की बात यहाँ पे हो रही है। सुलेख मतलब होता है लिखना, सुंदर लिखना, ठीक है। दूसरा देखिए शुद्ध वर्तनी, ये भी नहीं होगा, क्यों? क्योंकि इसमें वर्तनी कोई दी गई रहती है उसको सुधार किया जाता है, तो ये भी मौखिक अभिव्यक्ति का रूप नहीं होता है। चौथा देखिए श्रुत लेख, श्रुत मतलब होता है सुनना और लेख मतलब लिखना, यानी सुन करके लिखना, तो ये भी नहीं है। एक ही ऑप्शन बचा आशु भाषण, ये मौखिक अभिव्यक्ति का रूप है, तो ऑप्शन नंबर तीन आशु भाषण इसका सही उत्तर है। बात करेंगे प्रश्न संख्या बयालीस की, दिया गया है कि हिंदी भाषा की बोलियां हैं, तो हिंदी भाषा में कुल 18 बोलियां हैं, ऑप्शन चार इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, सामाजिक शब्द में मूल शब्द और प्रत्यय है, तो सामाजिक में मूल शब्द जो है वो समाज है और इसमें प्रत्यय क्या लगा हुआ है, इसमें प्रत्यय इक लगा हुआ है। यहाँ पर देख लीजिए ऑप्शन दो में आप कंफ्यूज हो सकते हैं, यहाँ पर सामाजिक लिखा हुआ है, इसको देख करके आप समाज कह सकते हैं, लेकिन समाज मूल शब्द नहीं है, मूल शब्द समाज ही होता है। इस वजह से यहाँ पर दूसरा ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है। तो उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन, सामाजिक शब्द में मूल शब्द समाज और प्रत्यय इक लगा हुआ है, ऑप्शन तीन इसका सही उत्तर हो जाएगा। बात करेंगे प्रश्न संख्या चौवालीस की, तद्भव पत्रिका के संपादक का नाम है। तो तद्भव पत्रिका के संपादक अखिलेश जी थे, ऑप्शन तीन इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, बारह बरस लौ कुकर जीवें अरु तेरह लौ जिए सियार, यह पंक्ति किसकी है? तो यह पंक्ति जगनिक की है, ऑप्शन तीन इसका सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न संख्या छियालीस से पचास तक दिए गए गद्यांश पर पूछे गए थे। इस प्रकार के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप प्रश्नों पर एक नज़र डाल लीजिए, ताकि जब आप गद्यांश पढ़ने जाएंगे तो कम समय में आप उसका उत्तर निकाल सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले एक बार नज़र हम लोग प्रश्नों पर डाल लेते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है कि घुमक्कड़ शब्द में कौन सा प्रत्यय है। इस पर आधारित दूसरा प्रश्न है, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था। तीसरा प्रश्न पूछा गया है, स्वच्छंद में कौन सी संधि है। और चौथा पूछा गया है, महात्मा बुद्ध ने जब बुद्धत्व प्राप्त किया तब उनकी अवस्था कितनी थी। और अंतिम प्रश्न पूछा गया है, श्रुति धर्म का क्या अर्थ है। अब चलिए इस गद्यांश को हम लोग पढ़ते हैं। आदिम आर्य घुमक्कड़ ही थे, यहाँ से वहां वे घूमते ही रहते थे, घूमते भटकते ही वे भारत पहुंचे। यदि घुमक्कड़ी का बाना उन्होंने ना धारण किया होता, यदि वे एक स्थान पर ही रहते तो आज भारत में उनके वंशज ना होते। भगवान बुद्ध घुमक्कड़ थे, भगवान महावीर घुमक्कड़ थे। वर्षा ऋतु के कुछ महीनों को छोड़ करके एक स्थान में रहना बुद्ध के वश का नहीं था। 35 वर्ष की आयु में उन्होंने बुद्धत्व प्राप्त किया। यहाँ पर आपको एक प्रश्न का उत्तर मिल गया। आपसे पूछा गया था कि किस वर्ष में उन्होंने बुद्धत्व को प्राप्त किया, तो उत्तर हो जाएगा 35 वर्ष। देखिए प्रश्न में मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर देखिए महात्मा, उनचासवां प्रश्न, महात्मा बुद्ध ने जब बुद्धत्व प्राप्त किया तब उनकी अवस्था कितनी थी, तो 35 वर्ष इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए फिर से पैराग्राफ में आगे बढ़ते हैं। हमने यहाँ तक पढ़ लिया था कि उनकी आयु 35 वर्ष थी, ठीक है। 35 वर्ष से 80 वर्ष की आयु तक जब उनकी मृत्यु हुई, 45 वर्ष तक वे निरंतर घूमते ही रहे, अपने आप को समाज सेवा और धर्म प्रचार में लगाए रहे। अपने शिष्यों से उन्होंने कहा था, चरथ भिक्खवे चारिक हे भिक्षुओं, घुमक्कड़ी करो। यद्यपि बुद्ध कभी भारत के बाहर नहीं गए, किंतु उनके शिष्यों ने उनके वचनों को सिर आंखों पर लिया और पूर्व में जापान, उत्तर में मंगोलिया, पश्चिम में मकदूनिया और दक्षिण में बाली द्वीप तक धावा मारा। श्रवण महावीर ने स्वच्छंद विचरण के लिए अपने वस्त्रों को त्याग दिया। दिशाओं को उन्होंने अपना अंबर बना लिया, वैशाली में जन्म लिया। यहाँ पर देखिए एक दूसरे प्रश्न का आपको उत्तर मिल चुका है। यहाँ पे पूछा गया था कि महावीर स्वामी जी का जन्म कहाँ पे हुआ था, तो इनका जन्म वैशाली में हुआ था, ठीक है। आप प्रश्न में देखिए दिया गया है प्रश्न संख्या सैंतालीस, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, वैशाली में हुआ था। उत्तर हो जाएगा ऑप्शन एक। चलिए अब फिर से पढ़ते हैं हम लोग इस पैराग्राफ में। आगे दिया गया है, पावा में शरीर त्याग किया, जीवन पर्यंत घूमते रहे। मानव के कल्याण के लिए, मानवों के राह प्रदर्शन के लिए और शंकराचार्य 12 वर्ष की अवस्था में संन्यास लेकर कभी केरल, कभी मिथिला, कभी कश्मीर और कभी बद्रिकाश्रम में घूमते रहे। कन्याकुमारी से लेकर के हिमालय तक समस्त भारत को अपना कर्म क्षेत्र समझा। सांस्कृतिक एकता के लिए, समन्वय के लिए, श्रुति धर्म की रक्षा के लिए शंकराचार्य के प्रयत्नों से ही वैदिक धर्म का उत्थान हो सका। तो यहाँ पर एक और प्रश्न आपसे पूछा गया था, देखिए प्रश्न संख्या पचास, श्रुति धर्म का क्या अर्थ है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पैरा के लास्ट लाइन में लिखा गया है, श्रुति धर्म की रक्षा के लिए शंकराचार्य के प्रयत्नों से ही वैदिक धर्म का उत्थान हो सका। यानी श्रुति धर्म का मतलब क्या हो गया? श्रुति धर्म का मतलब यहाँ पे है वैदिक धर्म से। दिए गए ऑप्शन में देखिए, ऑप्शन नंबर तीन वैदिक धर्म इसका सही उत्तर हो जाएगा। अड़तालीसवां प्रश्न पूछा गया था, स्वच्छंद में कौन सी संधि है? तो स्वच्छंद में व्यंजन संधि होगी। क्यों? क्योंकि स्व धन छंद ये मिलकर के स्वच्छंद बना हुआ है। तो यहाँ पर भी व्यंजन और यहाँ पर भी व्यंजन मिलकर के ये व्यंजन में कन्वर्ट हो रहे हैं, इस वजह से व्यंजन संधि होगा। छियालीस पूछा गया था घुमक्कड़ शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो इसमें अक्कड़ प्रत्यय है, ऑप्शन टू इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो ये पूरा पैराग्राफ पर आधारित सभी प्रश्नों का उत्तर हमने देख लिया। अगला प्रश्न पूछा गया था, अंगा का उच्चारण स्थान है। तो अंगा जो होता है वो क वर्ण का अंतिम वर्ण है, यानी कि पंचमाक्षर है, और ये नासिक के यानी नासिका से उच्चारित होता है। ऑप्शन टू इसका सही हो जाएगा। बावनवां प्रश्न पूछा गया था, चार गज मलमल में कौन सा विशेषण है? तो अभी हमने देखा कि जब भी यहाँ पर मलमल यानी कपड़े का यहाँ पर परिमाण दिया गया है चार गज, ठीक है, तो यहाँ पर परिमाण बोधक विशेषण हो जाएगा। ऑप्शन चार इसका सही उत्तर है। बात करेंगे प्रश्न संख्या तिरपन की, समास का विलोम क्या होगा? तो समास का जो विलोम होता है वो व्यास होता है, ऑप्शन टू इसका सही होगा। बात करेंगे प्रश्न संख्या पचपन की, दिया गया है कि शून्य का तत्सम रूप क्या है? तो शून्य का जो तत्सम रूप होता है वो शून्य होता है, ऑप्शन तीन इसका सही उत्तर है। बात करेंगे प्रश्न संख्या पचपन की, आंख की किरकिरी होने का अर्थ है। तो आंख की किरकिरी होने का अर्थ होता है अप्रिय लगना, ठीक है। हालांकि ये प्रश्न 2017 में भी पूछा गया था और उस समय ये माननीय कोर्ट में गया था, जिसके बाद से माननीय कोर्ट ने पीएनपी को ये निर्देशित किया कि कष्टदायक होना भी इसका उत्तर माना जाए। इसके बाद से पीएनपी ने दूसरे और चौथे दोनों उत्तर को सही मान लिया था 2017 के यूपी टेट में। बात करेंगे प्रश्न संख्या छप्पन की, दिया गया है कि अकाल का पर्यायवाची है, तो अकाल का पर्यायवाची दुर्भिक्ष होता है, ऑप्शन टू इसका सही होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित वाक्यों में कौन सा मिश्र वाक्य है? देखिए पहला दिया गया है छात्र पढ़ते हैं और अध्यापक उन्हें देखते हैं। देखिए यहाँ पर और आया हुआ है तो ये संयुक्त वाक्य हो गया, ठीक है। ये क्या हो जाएगा? ये संयुक्त वाक्य हो जाएगा।
अगला देखिए, अध्यापकों के सम्मुख छात्र पढ़ते हैं। और तीसरा देखिए, क्या अध्यापकों के सम्मुख छात्र पढ़ते हैं, ये दोनों सरल वाक्य हैं। ठीक है, ये दोनों सरल वाक्य के उदाहरण हो गए। और चौथा देखिए, अध्यापक देखते हैं कि, यहाँ पर देखिए की आया हुआ है, इस वजह से ये मिश्र वाक्य का उदाहरण हो जाएगा। तो प्रश्न में आपसे क्या पूछा गया था, मिश्र वाक्य के बारे में ही पूछा गया था। तो दिए गए ऑप्शन में देखिए, ऑप्शन नंबर चार, अध्यापक देखते हैं कि छात्र पढ़ते हैं, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा चौथा ऑप्शन। बात करेंगे प्रश्न संख्या अंठावन की, दिया गया है जिसकी पूर्व से कोई आशा ना हो उसके लिए एक शब्द क्या होता है, तो अप्रत्याशित होता है। जिसका पूर्व से कोई आशा ना हो उसको अप्रत्याशित बोलते हैं, ऑप्शन एक सही हो जाएगा। उनसठवां प्रश्न पूछा गया था, मुझसे उठा नहीं गया वाक्य में वाक्य है, तो इसमें भाववाच्य वाक्य होगा, ऑप्शन चार इसका सही उत्तर है। दोस्तों हम लोग वीडियो के बिल्कुल अंतिम पड़ाव पे आ चुके हैं। अभी तक का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। इस प्रश्न पत्र का अंतिम प्रश्न पूछा गया था, निष्कपट शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा, तो इसका संधि विच्छेद हो जाएगा निह धन कपट। ठीक है, इसका संधि विच्छेद हो जाएगा निह धन कपट, ऑप्शन नंबर टू इसका सही उत्तर है। दोस्तों यहाँ पर पूरा पेपर आपका सॉल्व हो चुका है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ UPTET 2021 के कंप्लीट PAPER SOLUTION के अलावा अगर विगत वर्षों में पूछे गए सभी वर्षों के यूपी टेट के पेपर के कंप्लीट SOLUTION को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक करिएगा, आपको सभी वर्षों के यूपी टेट के डेडिकेटेड लिंक आपको मिल जाएंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।